तो दोस्तो आज की इस वीडियो में दोस्तो हम बात करेंगे कि दोस्तो आपके मोबाइल में जो इस्टा करम एप्लिकेशन है और दोस्तो आपने उसमें बहुत दिनों से डाटा केलियर नहीं किया है और दोस्तो आपको उसमें कुछ एरर आ रही है और दोस्तो आप डाटा के कैसे कर सकती हो तो दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको पूरा डिटेल में बताऊंगा तो दोस्तों वीडियो को पूरा देखना और दोस्तों आप चैनल पर पहली बार आये हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले तो दोस्तों सबसे पहले आपको अपने बार इस दूसरा है तो आपको एपस मैंजमेंट या एपस या एप्लीकेशन कुछ होगा दोस्तो जैसे कि हमारे मोबाइल में एपस है तो दोस्तो इस पर क्लिक करना है और फिर उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पर स्क्रोल करके अपना इस्टाग्राम एप्लिकेशन को ढूंड लेना है तो दोस्तों अगर नहीं मिल लेते दोस्तों आपको उपर सर्च वाले बार में आपको सर्च कर लेना है इस्टाग्राम तो दोस्तों सर्च करने के अबाद दोस्तों आपको उस पर क्लिक करना है और फिर उसके अबाद दोस्तों आपके सामने कुछ इस परका का इंटरफेस होगा तो दोस्तो अगर आपको उसका डाटा क्लियर करना है तो दोस्तो आपको उसके लिए आपको इस्टोरेंज उस पर क्लिक करना है और फिर उसके बाद दोस्तो आपको क्लियर डाटा तो दोस्तो क्लियर डाटा करने से पहले मैं आपको एक बात विज़ा देता हूं दोस्तो अपने इस्टागरम अकाउंट का आईडी पास्वर्ड याद रखना होगा दोस्तों आपको उसमें फिर से लोगिंग करना होगा तो दोस्तों और दोस्तों इसके बाद एक और बात बता देता हूं मैं आपको कि आपके आपने कोई रील या फोटो अगर आपने ड्रॉप में सेव कर रख की है तो दोस्तों आप कर लेते होगा तो फिर उसमें इडिलिट हो जाएगी दूस्तों से पहले आपको पर्लोट कर करने के लिए आपको किले डाटा इस पर क्लिक करना है और फिर उसके बात दोस्तों आपको ब्ल्यू कलर में ओके हैं इस पर क्लिक करना है कि तो दोस्तों आपके इस्टाग्राम एप्लिकेशन का के डाटा किलेर हो जाएगा और दोस्तों आपके इस्टाग्राम एप्लिकेशन पर कोई एरर या कुछ होगा दोस्तों वह सोल्व हो जाएगा तो दोस्तों फिर आपको नीचे फोर्स इस्टोप देखेगा दोस्तों आ आपको फोर्स इस्टो ब स्टोब भी करळेना है दोस्तों आपके इस्था क्रामे यह खीशन पर कुई भी एरो या कुछ प्रोबलम होगी तो जीस दो भी सूल्व हो जाएगी तो फॉर्स इस्टोब करने के लिए दोस्तों आपको नीचे ब्लू कलर का बटन है ओके आपको इस पर क्लिक करना है तो दोस्तों आपका फोर्स इस्टोप भी हो जाएगा और दोस्तों वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब एंड वीडियो को लैक जरूर करें